बहुत समय पहले की बात है, एक घने जंगल में एक शेर और एक भालू रहते थे, शेर जंगल का राजा था और भालू एक साधारन जीव था, दोनों के बीच एक अनोखी दोस्ती थी, शेर अपनी ताकत के लिए जाना जाता था, जबकि भालू अपनी बुधिमत्ता के लिए एक दिन, शेर ने भालू से कहा, भालू भाई, मुझे बहुत भूख लगी है, चलो, हम एक साथ शिकार पर चलते हैं, भालू ने सहमती दी, लेकिन उसने शेर से कहा, पर शेर भाई, हमें मिलकर शिकार करना चाहिए, ताकि हम दोनों को खाना मिले, शेर ने कहा, ठीक है, ल दोनों जंगल में गए, कुछ समय बाद, उन्होंने एक हिरन देखा, शेर ने छपटा मारा और हिरन को पकड़ लिया, जब शेर ने हिरन को मारा, तो उसने अपने हिस्से को खा लिया और भालू से कहा, तुम अपना हिस्सा खुद लो, भालू को यह उचित नहीं लगा, उ और मेरे लिए यही सही है, तुमने मुझे मदद की, लेकिन मैंने सबसे पहले खाया, भालू ने सोचा कि इस बार शेर ने उसके साथ अन्याय किया, उसने निर्ने लिया कि वह शेर के साथ और नहीं रहेगा, अगले दिन भालू ने शेर को छोड़ कर अकेले शिकार करने का फैसला किया, वह धीरे धीरे जंगल में गया और एक बड़ा बैल शिकार किया, जब शेर को पता चला कि भालू ने अकेले एक बड़ा शिकार किया है, तो उसने सोचा, मुझे इस भालू की बुद्धिमत्ता को समझना होगा, वह भालू के पास गया और कहा, भालू भाई, तुमने तो बहुत अच्छा शिकार किया है, क्या मैं तुम्हारे साथ बैट कर कुछ खा सकता हूँ, भालू ने उसे देखा और कहा, तुम्हारे साथ खाना ठीक नहीं है, क्योंकि तुमने मुझे पहले भी धोका दिया था, शेर ने अपनी गलती मान ली और कहा, मुझे मा कि अब वह शेर के साथ कभी शिकार पर नहीं जाएगा, दोनों ने मिलकर दोस्ती की एक नई शुरुआत की, जहां वे एक दूसरे का समान करते थे, इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है, कि सच्ची दोस्ती में आपसी समान और विश्वास होना चाहिए